Hello friends, welcome to my channel. मैं हूं नीलम। आज हम बनाएंगे gajar beanskisabji। इसको ग्रेवी वाली बनाएंगे, थोड़ी रिच रहेगी ये सब्जी, बिल्कुल जैसे ढाबे और रेस्टोरेंट में मिलती है वैसी ही सब्जी बनाएंगे। तो चलिए देखते हैं इस सब्जी को किस तरह से बनाया जाता है। सबसे पहले मैंने 200 ग्राम फ्रेंच बीन ली है, जिसके मैंने कॉर्नर कट करके इस शेप में बड़ा-बड़ा काट लिया है। इसमें जो भी सब्जी डलती है वो बड़ी-बड़ी डलती है। इसके बाद में हम इसको साइड में रखेंगे। दो गाजर, देखिए इसको भी मैंने मोटा-मोटा काटा है, छील लिया था पहले। दो बड़े साइज़ के प्याज, प्याज इसमें ज़्यादा लगेगा। दो तीन लहसुन की कलियां बारीक काटी हैं और दो हरी मिर्च जिसको मैंने बारीक काटा है। सब्जियों को हम अच्छे से धो लेंगे, उसके बाद ही हम इसको बनाएंगे। गैस ऑन करके कढ़ाई रख दी है, उसमें मैंने दो से तीन टेबल स्पून ऑयल ले लिया है। अब हम सब्जियों को करेंगे स्टर फ्राई। तो याद रखें सब्जियों को डीप फ्राई नहीं करना है, स्टर फ्राई करना है। अच्छा, ये जो सब्जियां हैं ज़्यादा तेल पीती नहीं हैं, बाद में जो भी तेल हम डालते हैं वो छोड़ देगी। तो अब हम इसमें हल्का सा नमक डाल देंगे। नमक डालने से क्या होगा, सब्जियां बहुत जल्दी कुक हो जाएंगी और इसमें हल्का सा एक नमकीनपन आएगा जो कि हमें बहुत अच्छा लगेगा बाद में खाने में। तो इसको आप चलाते जाइए और जब तक कुक करना है, जब तक ये 90% कुक ना हो जाए। तो देखिए अभी 90% ऑलमोस्ट कुक हो चुकी है सब्जियां। अब हम इसको फ्राई सब्जियों को निकाल लेते हैं। तो इसको निकाल लीजिए एक बर्तन में, मैंने निकाल लिया है। अब जो तेल बचा है, अगर ज़्यादा बचा है तो कम कर दीजिए, कम बचा है तो थोड़ा डाल लीजिए। उसी तेल में हमें जीरा डाल देना है, एक छोटी चम्मच। उसके बाद जीरा जब हमारा अच्छे से तड़क जाए तब हम उसमें प्याज डाल देंगे। तो सारा प्याज जो मैंने काटा था वो डाल दिया है और साथ में हरी मिर्च और लहसुन भी डाल दिया है मैंने। तो इसको अभी हम अच्छे से भूनेंगे। प्याज डालने के बाद आप चाहें तो अदरक भी डाल सकते हैं इसमें। और इसको अभी हमें गोल्डन ब्राउन होने तक भूनना है। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो देखिए गोल्डन ब्राउन हो गया है प्याज। उसके बाद इसमें मसाले ऐड करेंगे। आधी छोटी चम्मच हल्दी, इसके बाद इसमें जाएगा गरम मसाला आधी छोटी चम्मच। स्पाइस जो है वो थोड़े तेज़ डालेंगे, चटपटी सब्जी बनानी है। एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर। इसके बाद मिर्च डालेंगे, अच्छी खासी मिर्च डालूंगी मैं इसमें। एक छोटी चम्मच से थोड़ी सी कम मिर्च डाली है, अच्छी तीखी मिर्च है। मैंने कहा ना जैसे चटपटी सब्जी बनेगी ये।
इसके बाद में इसको थोड़ा चला लेंगे और हम थोड़ा सा पानी डालेंगे, ज़्यादा पानी नहीं डालना है, थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि जो मसाले हैं वो जले नहीं और आपस में मिल भी जाएं। और इसको अभी हमें बहुत अच्छे से भूनना है जब तक कि इसका तेल जो है वो सेपरेट ना हो जाए। तो देखिए तेल अभी इसका सेपरेट हो गया है। तो अब मैं इसमें मैंने एक बड़े साइज़ का टमाटर को मिक्सी में पीस लिया था और वो प्यूरी जैसा बना लिया था, वो हम इसमें डाल देंगे। टमाटर डालना बहुत ज़रूरी है, उससे ही सब्जी में स्वाद बहुत अच्छा आएगा। और इसको अभी हम चलाएंगे। तो इसको भी हमें अच्छे से भूनना है टमाटर डालने के बाद में। इसी समय हम इसी पॉइंट पर नमक डाल देंगे, हमें जितना सब्जी में लगेगा उतना हम नमक डाल देंगे अभी इसी समय। और इसको अभी हम भूनेंगे बहुत अच्छे से। तो भूनने का ऐसे पता चलता है, इसमें ऑयल है ना निकल आता है तो पता चल जाता है कि हाँ भाई मसाला भून गया है। तो थोड़ी देर बाद जब भून भून के थोड़ा कम हो गया तब मैं इसमें एक छोटी चम्मच भर के कसूरी मेथी डालूंगी। उसको मैंने अच्छे से क्रश करके डाला है। और उसके बाद एक छोटी चम्मच भर के शुगर डाला है। शुगर डालने से क्या है, बैलेंस जो है वो पूरा एकदम से सब्जी का मस्त हो जाता है। उसके बाद में मलाई थी मेरे पास में एक छोटी कटोरी, जिसको मैंने फेंट लिया था और उसको मैंने डाल दिया। आपके पास क्रीम हो तो क्रीम भी डाल सकते हैं इसमें। तो मेरे पास क्रीम नहीं थी तो मैंने दूध और मलाई को लेकर आपस में अच्छे से फेंटा और इसमें डाल दिया। इसको कंटिन्यू चलाइए, नहीं तो ये टमाटर के कारण दूध फट जाएगा। तो देखिए मैं कंटिन्यू चला रही हूँ इसको और इसके बाद मैं सब्जी डाल दूँगी। तो ये ऑलमोस्ट पकी हुई सब्जियां हैं, इसको थोड़ा सा मतलब बोला ना नाइन्टी परसेंट कुकड है और टेन परसेंट ही कुक करना है। तो बस इसको अभी इस तरह से चलाएंगे, इसमें कुछ भी डालने की अब ज़रूरत नहीं है। और इसके बाद इसको ढक्कन से ढकेंगे और हम इसको तीन से चार मिनट तक और पका लेंगे। बहुत ज़्यादा नहीं पकाना, नहीं तो सब्जियां गल जाएंगी। वो थोड़ी सी मुंह में थोड़ी क्रंची मंची आना चाहिए, अच्छी लगती है। तो तीन से चार मिनट हो गए हैं, देखिए पूरा तेल भी सेपरेट हो गया है, सब्जी हल्की सी गाढ़ी हो गई है। तो अब मैं इसमें हरा धनिया डाल दूंगी और इसको अभी हम चलाएंगे। तो इस तरह से आप चला लीजिए। पास से देखिए कितनी अच्छी लग रही है, बहुत अच्छी एक खुशबू आ रही है इसमें, जैसे कि होटल में, रेस्टोरेंट में, ढाबे में हम सब्जी खाते हैं ना, वैसी एक खुशबू आ रही है इसमें से। तो चलिए सर्व कर लेते हैं। इसको आप रोटी, पूड़ी, पराठा, चावल किसी के भी साथ खा सकते हैं, लेकिन ये सब्जी अगर आपके पास नान वगैरह है तो नान के साथ बहुत अच्छी लगती है, रुमाली रोटी नान के साथ। तो पास से देखिए आप कैसी लगी रेसिपी, comment करके बताइए, अपना फीडबैक मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिए।
तो अब मैं आपसे मिलूँगी अपने नेक्स्ट वीडियो में अपनी एक नई रेसिपी के साथ। Thank you so much.